हेलो दोस्तों, आज पाँच सौ रुपये से आप किस तरीके से बिजनेस स्टार्ट करेंगे वही मैं आपको बताने वाला हूं। इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से देखिएगा, इसको फेक वीडियो ना समझ करके एक अच्छा इंसान होकर एक अच्छा वीडियोस देखने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। तो इस पार्ट को बड़े ही ध्यान से देखिएगा। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। जी हाँ, आज का जो बिजनेस आइडिया है सिर्फ और सिर्फ पाँच सौ रुपये से स्टार्ट होगा और दस रुपये आप किलो खरीदेंगे और वो बीस रुपये किलो यानी दो हज़ार रुपये कुंटल बिकेगा, ठीक है। इस तरीके का मैंने बिजनेस आइडिया ढूंढ के लाया है, तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए यार, मेहनत लगती है इस चीज़ को ढूंढने में, एक लाइक कर दीजिए, बहुत मोटिवेशन मिलता है मेरे को, क्योंकि बहुत सुकून मिलती है मेरे को कि मैं जो कर रहा हूँ कम से कम कोई तो है जो लाइक करता है, ठीक है। एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। जी हाँ, चलिए हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं आजकल के ज़माने में जो आलू है, आलू की मैं बात कर रहा हूँ, अब ये सुन के भागना मत कि ये आलू की क्या आप बिचवाएगा, आलू नहीं बेचने की मैं बात कर रहा हूँ, पहले पूरी बात आप समझिए। देखिए, आजकल के ज़माने में जो है आलू का पराठा बनता है, आलू का समोसा बनता है, आलू का चोखा बनता है, आलू के कुरकुरे, चिप्स, है ना, ऐसे पकौड़ी, आलू चाप, पता नहीं कितने सामान हैं जो आलू के ही बनते हैं, ठीक है। और आलू सब्जी में उपयोग किया जाता है, आप जानते हैं कि आलू अंडा, आलू सोयाबीन, आलू चना, ठीक है, इस तरीके से सब्जी में भी उपयोग होता है। और आलू ऐसा प्रोडक्ट है जो बारह महीने मिलता ही मिलता है और लोग उसको खरीदते ही खरीदते हैं, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे कि तो इतनी सारी तो बात मेरे को ऑलरेडी पता है, तो इसमें करना क्या है? जी हाँ, वही मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्त। अभी लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना यार, बता रहा हूँ, ठीक है। देखिए, जैसा कि जानते हैं कि आलू का डिमांड कभी ख़त्म नहीं होगा, ठंडी हो, गर्मी हो, बरसात हो, कोई भी मौसम हो, आलू चलने वाला है। तो आपको करना क्या है, जैसे अभी आप जहाँ पे भी रहते हैं, मुझे तो नहीं पता कि आप मुझे कहाँ से सुन रहे हैं, देख रहे हैं, तो आपको क्या करना है, अभी आलू का जो है ना सीज़न है, सीज़न है मेरा मतलब है कि जैसे आलू की जो निकल मतलब ज़मीन से निकलता है, उत्पादन होता है इस समय, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आलू ज़्यादा से ज़्यादा रखने हैं, खरीदने हैं, ये ख़राब नहीं होता है। जैसे मैंने एक लहसुन पे वीडियोस बनाया था, आपको पता होगा शायद यदि आप मेरे रेगुलर व्यूअर हैं, तो लहसुन पे भी मैंने एक वीडियोस बनाया था जिसमें काफ़ी ज़्यादा प्यार आया, लाख दो लाख व्यूज़ भी आया, ठीक है। और उसमें लोग पूछ रहे थे यार लहसुन तो सूख जाता है, रखते हैं निकालते हैं तो सूख जाता है, बट ये तो नहीं सूखेगा ना, इसका वज़न तो कम नहीं होगा। लहसुन का मान लो मैं मान लेता हूँ कम हो जाता है, लेकिन इसका वज़न तो कम नहीं होता है ना। लेकिन इसको बचा के रखना होता है और वैसे ख़राब नहीं होता यदि आप इसको देख देख धूप वूप टाइम पे दिखाते हैं और ज़मीन पे यदि रखते हैं, ठीक है। आप पता ही होगा यार कैसे रखना है। इस तरीके से आप इसको सेफ रखिएगा और रखिएगा, खरीद लीजिएगा। अभी सीज़न चल रहा है, आप खरीद सकते हैं, क्योंकि अभी दस रुपये किलो, आठ रुपये किलो भी मिल जाएगा यदि आप मतलब डायरेक्ट किसान से खरीदेंगे तो वहाँ से आप खरीद लेंगे। अगर उसको आपको रखना नहीं है ना, तो आप क्या कीजिएगा कि आप उसको जैसे जो कंपनियां हैं, जैसे आलू का जहाँ पे मतलब प्रोडक्ट का सामान बनता है, चिप्स वगैरह बनता है, कुरकुरे बनते हैं, बड़े-बड़े होटल्स हैं, ठीक है, तो वहाँ पे इसको सेल कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अभी खरीद करके अभी सेल करेंगे तो उसमें आपका मुनाफा कम होगा। लेकिन यदि थोड़े दिन अगर उसका सेफ्टी कर देते हैं, मतलब सेफ रख देते हैं और तब बेचेंगे तो आपका मुनाफा ज़्यादा होगा, डबल भी हो सकता है, ठीक है।
और ये आलू ऐसा प्रोडक्ट है, मैं आपको बता दूं कि ये मतलब हर घर में यूज तो होता ही है, इसमें कोई नई बात नहीं है, लेकिन आ, किसी भी सब्जी में इसको मिलाना पड़े तो ये इसको लोग मिला मिला देते हैं और ये आराम से इसकी सब्ज़ी स्वादिष्ट होती है, ठीक है। अब मैं एक चीज़ आलू में और भी सर्च किया हूँ, जैसा कि आप जैसे पंजाब में, चंडीगढ़ में या फिर आ, मतलब कि उधर अमृतसर वगैरह इधर रहते हैं तो वहाँ की जो आलू होती है, या फिर पहाड़ी इलाकों में जैसे मान लीजिए हिमाचल हो गया, आ, नेपाल, नेपाल तो खैर अपना नहीं है, ठीक है, इस तरीके से जो मतलब बाहरी जो राज्य हैं वहाँ की जो आलू होती है उसमें का स्वाद, और यदि आप उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड इधर रहते हैं या फिर इधर के रहने वाले हैं तो इस आलू का स्वाद काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट होता है, ठीक है। अब मैं मानता हूं कि जहां पे जिसको लत लग जाती है खाने की, स्वाद मतलब समझ में आ जाता है, वहां की वो आदी हो जाता है, वहां पे उसको संबंध बन जाता है सब्जी से भी। लेकिन अब रही बात कि अगर मैं कहीं और जाता हूँ किसी और स्टेट में तो वहाँ पे जो स्वाद है वो अलग होती है और जो हमारे यहाँ उसकी स्वाद अलग होती है, ठीक है। तो लेकिन स्वाद से उतना कोई वो नहीं होता है, जहाँ पे आदमी रहता है उसमें मेंटेन कर लेता है, ठीक है। तो आप आलू को स्टोर करके रख करके इसको बेच सकते हैं, रख लेते हैं तो भी इसका रेट जो है ज़्यादा हो सकता है। अगर नहीं रखना है, आप सोचते होंगे मैं रखूँगा तो मैं ये हो जाएगा वो हो जाएगा, काफ़ी लोग डरते हैं, ठीक है। तो बिजनेस है यार, इसमें क्या करना है, नहीं रखना है कोई बात नहीं, एक दो रुपये ज़्यादा मिल रहा है, पाँच रुपये ज़्यादा मिल रहा है, आप इसको सेल कर दो। अब मैं लिखा था इसमें पाँच सौ रुपये से आप बिजनेस किस तरीके से स्टार्ट करेंगे, तो दोस्त यदि आपके पास पैसे नहीं है इसलिए मैं लिखा था ताकि आप पाँच सौ हज़ार रुपये भी हैं तो आप इस काम को स्टार्ट कर सकते हैं। अब मतलब छोटे लेवल से ही शुरू कीजिएगा, मैं ये नहीं कहता कि आप पूरा दुनिया भर का आलू खरीद के रख लीजिएगा और पता लगेगा कि आप जेल में चले गए, ठीक है। इस तरीके के काम मत कीजिएगा। मेरे कहने का मतलब यही है कि कोई व्यापार यदि सूझ नहीं रहा है, अगर समझ नहीं आ रहा तो एक छोटे से शुरुआत कीजिए, ठीक है। और जब बड़ा हो जाएगा वो तो आप खुद ही बड़ा हो जाएगा, फिर उसमें कुछ कहने की बात ही नहीं है, ठीक है। तो बस यही एक इन्फॉर्मेशन था, मैंने सोचा आपको दे दूं। अच्छा लगा तो यार एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलेंगे आपसे फिर एक नेक्स्ट वीडियो में नए आइडियाज़ के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।